नमस्कार, मेरा नाम ब्रिज द्विवेदी है, आप देख रहे हैं India.com. सुप्रीम कोर्ट ने Same Sex Marriage को मान्यता देने से इनकार कर दिया है। Chief justice of India D Y Chandrachud, justice Sanjay Kishan Kaul, justice Ravindra Bhat, justice Hima Kohli और जस्टिस पी एस नरसिम्हा की पाँच जजों की बेंच ने फैसला सुनाया है। सुप्रीम कोर्ट ने 10 दिन लगातार सुनवाई करने के बाद इसी साल 11 मई को मामले पर फैसला सुरक्षित रख लिया था। आइए जानते हैं सुनवाई के दौरान किस जज ने क्या कहा। सुबह पौने ग्यारह बजे सुप्रीम कोर्ट की पाँच जजों की बेंच फैसला सुनाने बैठी। सबसे पहले chief justice of India D Y Chandrachud ने अपना फैसला सुनाया। उन्होंने Same Sex Marriage को मान्यता देने के पक्ष में फैसला सुनाया। चंद्रचूड़ ने कहा, संविधान अपेक्षा करता है कि कोर्ट देश के नागरिकों के मूल अधिकारों की रक्षा करे। न्यायपालिका विधायिका के बीच शक्तियों का बंटवारा इसमें बाधा नहीं बनना चाहिए। उन्होंने आगे कहा कि सरकार को लगता है कि समलैंगिकता शहरी इलिट क्लास तक सीमित है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देश के गांवों में भी समलैंगिक लोग रहते हैं। सीजेआई ने स्पेशल मैरिज एक्ट में बदलाव के मसले पर कहा कि इसमें बदलाव किया जाए या नहीं, इस पर विचार करना संसद का काम है। विधायिका के काम में कोर्ट को दखल नहीं देना चाहिए। सीजेआई ने संविधान का हवाला देते हुए कहा, जीवन साथी का चुनाव आर्टिकल 21 के तहत जीवन के अधिकार का हिस्सा है। सबको अपना जीवन साथी चुनने का हक है। उन्होंने जेंडर और सेक्सुअलिटी एक समान नहीं होने की भी बात कही। अधिकारों पर बात करते हुए सीजेआई ने कहा, सेक्सुअल ओरिएंटेशन के आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जा सकता। हेट्रोसेक्सुअल कपल की ही तरह होमोसेक्सुअल को समान अधिकार मिलना चाहिए। सीजेआई के बाद जस्टिस संजय किशन कौल ने कहा कि समलैंगिक रिश्ते सिर्फ शरीर तक सीमित नहीं है, उनके बीच भावनात्मक रिश्ता भी है। जस्टिस कौल ने आगे कहा, समलैंगिक कपल ने लंबे वक्त तक भेदभाव झेला है। सरकार सुनिश्चित करे कि ये भेदभाव दूर हो, उन्हें हेट्रोसेक्सुअल के समान अधिकार मिले। इसके साथ ही उन्होंने सीजेआई के फैसले से सहमति जताई। वहीं जस्टिस रविंद्र भट्ट, जस्टिस हिमा कोहली और जस्टिस पी एस नरसिम्हा ने Same Sex Marriage को मान्यता देने के विरोध में अपना फैसला सुनाया। अपना फैसला पढ़ते हुए जस्टिस रविंद्र भट्ट ने कहा, शादी करने से रोकने का किसी के पास कोई अधिकार नहीं है, लेकिन ऐसे शादियों को कानूनी दर्जा देना संसद के बनाए कानून के तहत ही हो सकता है। उन्होंने आगे कहा, समलैंगिक जोड़ों को गोद लेने की अनुमति ना देने के लिए कारा के नियम अमान्य नहीं है। सरकार ये सुनिश्चित करे कि समलैंगिक व्यक्तियों को परेशान ना किया जाए। पाँच जजों की बेंच में जस्टिस हिमा कोहली और जस्टिस नरसिम्हा ने जस्टिस भट्ट के फैसले से सहमति जताई है। जस्टिस पी एस नरसिम्हा ने कहा कि समलैंगिक जोड़ों को बच्चा गोद लेने का अधिकार नहीं मिल सकता। अपनी बारी आने पर जस्टिस हिमा कोहली ने सिर्फ इतना कहा कि वो जस्टिस भट्ट के फैसले से सहमत हैं। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने 3-2 से फैसला सुनाया और Same Sex Marriage को मान्यता देने से मना कर दिया।